आज का हमारा टॉपिक है ionic Bond. तो आइए हम समझते हैं ionic Bond के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले आप इसका नाम देखें, इसके नाम में एक वर्ड आता है और वो वर्ड है आयन। यानी कि ये ionic Bond जो है वो कुछ ions के बारे में है, ऐसा हम कह सकते हैं, ऐसा हम सोच सकते हैं। तो ionic Bond को समझने से पहले हमको ions के बारे में समझना बहुत जरूरी है। तो देखिए, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ions होते क्या है। तो देखिए, जब भी कोई एटम है या तो इलेक्ट्रॉन गेन करता है या तो फिर लूज करता है, दो पॉसिबिलिटी है। एक तो वो क्या करता है, एटम गेन करता है इलेक्ट्रॉन, इसलिए मैं यहां पर प्लस ई लिख रहा हूं, ई यानी कि इलेक्ट्रॉन। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि ये वो इलेक्ट्रॉन लूज करता है, यानी कि दे देता है इलेक्ट्रॉन, इसलिए मैं यहां पर माइनस इलेक्ट्रॉन लिख रहा हूं। इन दोनों केसेस में एटम या तो इलेक्ट्रॉन लेता है या फिर देता है, वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ions में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी कि ions है क्या, ions है चार्ज्ड एटम, वो क्या है, पॉजिटिवली और नेगेटिवली चार्ज्ड एटम है। अब देखें, मान लीजिए कोई एटम ने क्या किया है, इलेक्ट्रॉन को लिया है, गेन किया है। मान लीजिए कोई फ्लोरीन एटम है, फ्लोरीन ने क्या किया है, इलेक्ट्रॉन को लिया है, गेन किया है, तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एफ माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसमें अब एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। देखिए, एक नेगेटिव चार्ज ज्यादा है। पहले फ्लोरीन न्यूट्रल था, उसमें कोई चार्ज नहीं था, अब एक इलेक्ट्रॉन आ गया है, यानी कि नेगेटिव चार्ज आ गया है, तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एफ माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखिए, ये जो फ्लोरीन एटम है उसका कन्वर्जन किसमें हुआ है, फ्लोराइड ion में कन्वर्ट हुआ है, एफ माइनस में कन्वर्ट हुआ है। इसको हम क्या कहेंगे, फ्लोराइड ion कहेंगे, या फिर इसको नेगेटिवली चार्ज्ड ion कहेंगे। क्या कहेंगे इसको, नेगेटिवली चार्ज्ड ion कहेंगे, या फिर इसका दूसरा नाम है एनायन। इसको क्या कहेंगे, एनायन भी कह सकते हैं। यानी कि जो एटम नेगेटिवली चार्ज है उसको हम क्या कहेंगे, एनायन कहेंगे। उसी प्रकार से देखें, मान लीजिए कोई एटम जो है वो इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहा है। मान लीजिए कोई सोडियम है हमारे पास, वो क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन को गिव कर रहा है, लूज कर रहा है, दे रहा है इलेक्ट्रॉन किसी को, तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, Na plus charge में कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए, ये पॉजिटिवली चार्ज सोडियम में कन्वर्ट हो गया है, तो इसको भी हम आयन कहेंगे, लेकिन ये आयन कौन सा है, पॉजिटिवली चार्ज ion है। इसको क्या कहा जाएगा, इसको कहा जाएगा पॉजिटिवली चार्ज ion कहा जाएगा। और इसका नाम क्या होगा? इसको हम कहेंगे कैटायन। यानी कि जो पॉजिटिवली चार्ज ion है उसको क्या कहेंगे? कैटायन कहेंगे। नेगेटिवली चार्ज ion है उसको क्या कहेंगे? एनायन कहेंगे। आसान भाषा में कहें तो ions है क्या? तो आप कह सकते हैं कि ions जो है वो पॉजिटिवली चार्ज और नेगेटिवली चार्ज एटम है और कुछ नहीं है। वो एक एटम ही है, लेकिन वो या तो पॉजिटिवली चार्ज है या तो फिर नेगेटिवली चार्ज है। अब देखें, अब हम बात कर रहे थे यहां पर ionic Bond की। तो ionic Bond एक ऐसा बॉन्ड है जो पॉजिटिवली चार्ज और नेगेटिवली चार्ज ions है उसके बीच बनता है। केमिस्ट्री की भाषा में कहें तो the bond formed by electrostatic force of attraction between charge species, यानी कि ions. ions के बीच में जो बॉन्ड बनता है उसको हम क्या कहेंगे? Ionic Bond कहेंगे। देखिए, आपको पता है कि यूनिवर्स में अगर दो डिफरेंट चार्ज हो तो उसके बीच अट्रैक्शन होता है। पॉजिटिवली चार्ज कोई ion है और कोई एक नेगेटिवली चार्ज ion है, तो उसके बीच क्या होगा? उसके बीच आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स देखने को मिलेगा। यानी कि ये जो फोर्स है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक है, यानी कि डिफरेंट चार्ज के बीच लगता है। और ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है उससे जो बॉन्ड बनता है उसको हम क्या कहेंगे? Ionic Bond कहेंगे। सिंपल भाषा में मैं कहूं तो अ-, अगर दो डिफरेंट चार्जेस के ions पास में हो तो उसमें क्या बॉन्ड बनेगा? उसमें बनेगा ionic Bond बनेगा। उसका सिंपल एग्जांपल है NaCl। आपको पता है Na जो होता है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है और Cl के कौन सा होता है? नेगेटिवली चार्ज होता है। Na हमारा केटायन है, Cl हमारा एनायन है और उन दोनों के बीच इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है। ये दोनों चार्ज स्पीसीज है। चार्ज स्पीसीज का मतलब चार्ज जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज हो। तो ये जो बॉन्ड बना है उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे ionic Bond कहेंगे। ये सबसे स्ट्रांग होता है। अब देखें आगे बढ़ते हैं। ये जो एक इल्यूस्ट्रेशन है ग्राफिकल, आप देखें NaCl का एग्जांपल मैंने ionic Bond के फॉर्म में दिखाया है। देखें दोनों डॉग से देखें, इसमें एक डॉग क्या करता है, अपना जो हड्डी है वो दूसरे डॉग को दे देता है। जिस डॉग ने हड्डी को दे दिया है वो पॉजिटिवली चार्ज में कन्वर्ट हो गया, Na plus है। जिसने हड्डी ले लिया है वो नेगेटिवली चार्ज Cl minus में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्या बनता है? Ionic Bond बनता है। लेकिन ऐसा क्यों होता है? देखिए यहां पर एक वर्ड आता है ऑक्टेट रूल। ऑक्टेट रूल बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब देखें कोई भी मॉलिक्यूल, सॉरी कोई भी एटम हो, वो क्या करना चाहता है, अपनी जो वैलेंस सेल है उसमें वो आठ इलेक्ट्रॉन करना चाहता है। वो चाहता है कि उसकी जो वैलेंस सेल है, बाहर की जो कक्षा है, उसमें कितने इलेक्ट्रॉन हो, आठ इलेक्ट्रॉन हो। उसको क्या कहा गया है, उसको ऑक्टेट रूल कहा गया। ऑक्टेट यानी कि आठ। तो हर कोई एटम क्या कर चाहता है कि उसकी जो वैलेंस सेल है, बाहर की जो कक्षा है, उसमें आठ इलेक्ट्रॉन हो। लेकिन वो ऐसा चाहता क्यों है? क्योंकि उससे वो स्टेबल हो जाएगा। हर किसी को स्टेबिलिटी चाहिए, तो एटम्स को भी स्टेबिलिटी चाहिए। अब देखें आपके सामने ये चित्र है, यहाँ पे देखें, यहाँ पे जो देखिए आप हीलियम, नियॉन और आर्गोन, ये जो पूरी जो सीरीज है उसको नोबल गैस कहा जाता है। और इनकी जो बाह्यतम कक्षा है, वैलेंस सेल है, उसमें आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। हम हीलियम को एक्सेप्शनल केस में गिनेंगे, उसमें दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन वो फिर भी स्टेबल है। नियॉन में देखिए आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, आर्गोन में भी आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, क्रिप्टॉन में भी आठ हो गए, जेनॉन रेडॉन में भी आठ हो गए। यानी कि हर कोई कि, किस कैसा बनना चाहता है, ये जो नोबल गैसेस है इनके जैसा हर कोई बनना चाहता है। अब देखें, जैसा कि मैंने कहा कि हर एटम क्या चाहता है कि उसकी बाह्यतम कक्षा जो वैलेंस सेल है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन हो, आठ इलेक्ट्रॉन हो, ऑक्टेट हो। अब देखें यहां पर देखें, ये first electron, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh और एट, ये आठ इलेक्ट्रॉन यहां पर है। तो ये एक ऑक्टेट को सेटिस्फाई कर रहा है, ये ऑक्टेट बना रहा है, इसलिए ये कौन सा होगा, ये ये स्टेबल स्पीसीज होगा, स्टेबल आयन होगा, ऐसा हम कह सकते हैं। तो ऐसा बनने के लिए वो क्या कर सकते हैं, तो कि एटम्स इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं या फिर ले सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। उसका एम क्या है, उसका एम है आठ इलेक्ट्रॉन का, बाहर की जो कक्षा है उसमें आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। अब देखें डिफरेंट examples हम लेते हैं। देखिए हाइड्रोजन का एक्सेप्शनल केस है, वो एक अपवाद है। हाइड्रोजन का आपको पता है एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस प्रकार है, वन एस वन है। उसको सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, हीलियम में कन्वर्ट हो जाएगा, और वो एक नोबल गैस ही है।
बाकी के एटम्स देखें आप, कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस प्रकार है, one S two, two S two, two P two, यह कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब देखिए वन एस जो है वो पहली कक्षा है, पहली शेल है, इसको हमने के कहा है, और दूसरी जो है वो है एल। दूसरी कक्षा देखिए आप, उसमें दो ऑर्बिटल है, टू एस और टू पी, यानी कि टोटल आप करें तो कितने, चार इलेक्ट्रॉन है। देखिए ये रहे, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ। अब देखिए कई स्टूडेंट्स यहां पर एक गलती करते हैं कि बाह्यतम कक्षा जो है वैलेंस सेल है, उसमें वो क्या करते हैं, उसमें सिर्फ ये टू पी के ही इलेक्ट्रॉन गिनते हैं। ऐसा समझते हैं कि जो सबसे बाहर है वही वैलेंस सेल हुआ, वही बाह्यतम हुआ, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एस और पी ये दोनों मिला के क्या बनता है, एल ऑर्बिट बनती है, एल कक्षा बनती है। यानी कि आपको दोनों को गिनना है, एल पूरा गिनना है, सिर्फ जो बाहर है उसका ही नहीं गिनना है। अब देखें, अब यहां पर कार्बन के जो वैलेंस सेल है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, जैसा कि मैंने कहा चार इलेक्ट्रॉन है। ऑक्टेट के लिए क्या चाहिए, वो कहीं से चार इलेक्ट्रॉन ले ले, गेन करे चार इलेक्ट्रॉन, तब वो ऑक्टेट में कन्वर्ट होगा। तब क्या हो जाएगा, आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए। देखिए फाइव सिक्स सेवन एट, तब आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। देखिए ये रहा, तब आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो कार्बन क्या चाहता है, कार्बन चाहता है कि वो कहीं से चार इलेक्ट्रॉन ले ले। उसी तरह नाइट्रोजन देखें, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस प्रकार है, तो आपको सभी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन याद रखनी पड़ेगी। नाइट्रोजन की है one S two, two S two, two P three है। उस प्रकार ऑक्सीजन की कितनी है, one S two, two S two, two P four है। यहाँ देखिए, यहाँ पर भी ये वन एस टू है वो के कक्षक है और ये एल है, यहाँ पर भी सेम ही है। अब देखें नाइट्रोजन की बाह्यतम कक्षा जो है वैलेंस सेल है, ये रही टू एस और टू पी, पूरा एल को गिनना है, उसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, देखिए थ्री प्लस टू यानी कि पांच इलेक्ट्रॉन है, तो यानी कि उसको कितने चाहिए आठ इलेक्ट्रॉन करने में, तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो कहीं से तीन इलेक्ट्रॉन लेने की कोशिश करेगा नाइट्रोजन। उसी प्रकार ऑक्सीजन में देखें, उसकी बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन है, चार प्लस दो छः, यानी कि उसको कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए एट इलेक्ट्रॉन के लिए, छः तो है, आठ करने के लिए और दो चाहिए, यानी कि वो क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन लेने की कोशिश करेगा। तो इस प्रकार से हर कोई एटम जो है वो क्या करेगा, अपनी जो वैलेंस शेल है, बाह्यतम कक्षा है, उसमें वो आठ इलेक्ट्रॉन बनाने की कोशिश करेंगे, जिससे क्या होगा, उनका जो स्ट्रक्चर है वो नोबल गैस जितना हो जाएगा और वो स्टेबल हो जाएगा। अभी हम देखें, हम एग्जाम्पल लेते हैं ionic Bond का NaCl में। देखिए सोडियम क्लोराइड में ionic Bond कैसे बनता है वो हम समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए सबसे पहले हमको सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पता होना चाहिए। मैं यहाँ पर सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखता हूँ, देखिए वो है one S two, two S two, two P four, sorry P में छह इलेक्ट्रॉन होता है, टू पी सिक्स और three S one, one S two, two S two, two P six, three S one. अब देखें कई बुक्स में इसको इस प्रकार भी लिखा जाता है, neon three S one. Neon यानी कि ये जो स्ट्रक्चर पूरा है one S two, two S two, two P six, वो किसका है, नियोन का ही है, इसलिए यहाँ पे नियोन मैंने लिख दिया। इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है, दोनों सेम ही है। अब देखिए ये जो वन एस है वो हमारी पहली कक्षक है, टू एस टू पी है वो हमारी दूसरी कक्षक है, और ये जो थ्री एस है वो हमारी तीसरी कक्षक है। अब देखें पता कैसे चलेगा कि के कब स्टार्ट हो रही है, एल कब स्टार्ट हो रही है और एम कब स्टार्ट हो रही है। तो देखिए आपको एक, एक चीज याद रखनी, एस से हर कोई कक्षा स्टार्ट होती है, हर कोई ऑर्बिट या फिर शेल एस ऑर्बिटल से स्टार्ट होती है। अब देखिए ये एस यहां पर खत्म हुआ, फिर यहां पर टू एस दूसरी चालू हुई, पी पे खत्म हुआ, थ्री एस यहाँ पे दूसरी चालू हुई, यानी कि एस से, एस शेल से नई शेल चालू होती है।
अब देखें तो यहाँ पर सोडियम की बाह्यतम कक्षा वैलेंस सेल कितनी है, कौन सी है? तो देखिए एम जो है वो वैलेंस सेल है। देखें ये थ्री एस जो है वो सोडियम की वैलेंस सेल है। अब यहाँ पर सोडियम को क्या करना है, सोडियम को करना है कि उसकी बाह्यतम कक्षा में वैलेंस सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो, ऐसा उसको प्रयत्न करना है। तो किस प्रकार हो सकता है, या तो वो आठ इलेक्ट्रॉन बनाने के लिए क्या करेगा, सात इलेक्ट्रॉन को ले लेगा, तब सात और एक इलेक्ट्रॉन तो ऑलरेडी है तो आठ हो जाएंगे, या फिर ये एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा, तब क्या हो जाएगा, अब ये मान लीजिए वो इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहा है, देखिए इसने इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, तब क्या हो जाएगा, टू एस टू और टू पी सिक्स ही बचेगा, वो बाह्यतम कक्षा हो जाएगी, वैलेंस सेल हो जाएगी, और टू प्लस सिक्स क्या हो गया, एट हो गया, तब वो ऑक्टेट बना लेगा। तो ज्यादा उसको क्या इजी रहेगा, एक इलेक्ट्रॉन गवा देना, लूज करना, या फिर सात इलेक्ट्रॉन को गेन करना? तो जाहिर सी बात है एक इलेक्ट्रॉन को लूज करना ही अच्छा रहेगा। मैं यहाँ पर फिर से लिखता हूँ, ये थ्री एस वन। अब देखिए इसी प्रकार से दूसरा मैं लेता हूँ एटम क्लोरीन में लेता हूँ। अब देखिए क्लोरीन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस प्रकार है, तो मैं यहाँ लिखता हूँ one S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी फाइव। ये आपको याद रखनी पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पर ये हमारी के कक्षक एस से दूसरी स्टार्ट हो रही है, ये है हमारी एल और ये एस से तीसरी, ये है हमारी एम। इसको neon three S two three P five भी लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ क्लोरीन की जो वैलेंस सेल है, देखिए ये रही वैलेंस सेल क्लोरीन की, बाह्यतम कक्षा सबसे अंदर के, उसके बाद एल और उसके बाद एम। तो ये जो एम कक्षक है हमारी वो सबसे बाह्यतम है, उसमें देखिए फाइव प्लस टू यानी कि टोटल सात इलेक्ट्रॉन है। यहाँ सिर्फ पी को ही गिनना नहीं है, हम यहाँ पर शेल की बात कर रहे हैं यानी कि एम को गिनेंगे, ऑर्बिटल की बात नहीं कर रहे, एस या पी की बात नहीं कर रहे, हम शेल की बात है यानी कि पूरी ये जो एम शेल है। यहाँ पर भी देखें, यहाँ पर तो एक एस ही है इसलिए आपको गलती की गुंजाइश नहीं है, लेकिन यहाँ पर दो है एम में। तो यहाँ पे देखें सात टोटल इलेक्ट्रॉन है, कितने इलेक्ट्रॉन है, सात इलेक्ट्रॉन है।
तो क्लोरीन को आठ इलेक्ट्रॉन करने हैं, हर किसी एटम को आठ इलेक्ट्रॉन करने हैं, तो किस प्रकार वो आठ इलेक्ट्रॉन करेगा? तो वो उसको कोई एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। अगर एक इलेक्ट्रॉन कोई देने वाला हो तो सात प्लस एक आठ हो जाएगा। या दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि सातों सात इलेक्ट्रॉन रिमूव कर दे, तब ये पूरा रिमूव हो जाएगा एम, और एल में तो ऑलरेडी आठ है ही। तो इसमें वो कौन सा पाथ चूज करेगा? तो वो एक इलेक्ट्रॉन लेने का पाथ चूज करेगा। अब देखें, आपने बायोलॉजी में सिम्बायोसिस पढ़ा होगा। एक चीज, एक आदमी को दूसरी चीज चाहिए और दूसरे आदमी को वो चीज नहीं चाहिए, तो वो क्या कर देता है? सिम्बायोसिस, दूसरों को चीज दे, दे देता है। इसी प्रकार देखें, सोडियम में भी क्या है, सोडियम को इलेक्ट्रॉन नहीं चाहिए और क्लोरीन को इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो सोडियम क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा। तो देखिए सोडियम जो है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, वो एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा, यानी कि ये थ्री एस वन है वो इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा और किस में कन्वर्ट हो जाएगा? सोडियम प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। वो जो इलेक्ट्रॉन रिलीज किया है वो किसको मिलेगा? वो क्लोरीन को मिलेगा। यानी कि क्लोरीन अब क्या करेगा, थ्री पी फाइव था वो एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, सिक्स हो गया। ये सिक्स कैसे हुआ? एक इलेक्ट्रॉन सोडियम ने दे दिया। तो यानी कि ये क्लोरीन जो है ये माइनस इलेक्ट्रॉन था, वो प्लस इलेक्ट्रॉन था, वो सी एल माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखें सब कुछ सेटिस्फाई हो गया। अब देखें यहाँ पर मैं हाईलाइट करता हूँ, देखिए ये छः इलेक्ट छः प्लस दो आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। यहाँ पर भी देखिए इसकी सोडियम प्लस की भी जो बाह्यतम कक्षा है उसमें भी आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, दोनों सेटिस्फाई हो गए। यानी कि दोनों के बीच अब क्या बनेगा? Ionic Bond बनेगा। यानी कि इस प्रकार से Na plus और Cl minus के बीच में क्या होगा? Ionic Bond देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से क्या बनेगा? Ionic Bond बनेगा। अब देखिए ये आप चित्र को देखें, देखिए सोडियम क्या कर रहा है? इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे रहा है। देखिए सोडियम ने ऐसा इलेक्ट्रॉन दे दिया, क्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन ले लिया, तो Ionic Bond बन गया। इस एनिमेशन को आप देखें, क्लोरीन क्या, सोडियम क्या कर रहा है? इलेक्ट्रॉन दे रहा है। अब देखें दूसरा इलिस्ट्रेशन है, यहाँ पर भी देखें टू प्लस एट प्लस पहली कक्षक में दो, दूसरी में आठ, तीसरी में एक था, यहाँ पे टू एट प्लस सेवन था, जैसा कि अभी हमने बताया।
देखिए उसी प्रकार से मैग्नीशियम ऑक्साइड में भी हो सकता है ionic bond. मैग्नीशियम ऑक्साइड में किस प्रकार होगा वो हम देखते हैं। हम बात कर रहे हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड की, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे। देखिए आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आना बहुत जरूरी है, तो मैं मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखता हूँ। देखिए इस प्रकार होगा, one S two, two S two, two P six, three S two. अब कक्षा लिखते हैं तो ये एस वाला जो है पहला वो हमारी के कक्षक होगी, एस से ही नई कक्षक स्टार्ट होती है वो एल, और ये हमारी एम होगी। अब देखें उसी प्रकार से ऑक्सीजन का मैं लिखता हूं, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस प्रकार होगी, one S two, two S two, two P four. ये जो वन एस है वो हमारी के है और ये हमारी एल है। ये हमारा ऑक्सीजन और ये हमारा मैग्नीशियम। अभी आप देखें यहां पर मैग्नीशियम में वैलेंस सेल कौन सी होगी, ये जो एम है वो हमारी वैलेंस सेल होगी। उसी प्रकार से ऑक्सीजन में ये जो एल है वो हमारी वैलेंस सेल होगी। अब दोनों में इलेक्ट्रॉन्स देखें आप, मैग्नीशियम में क्या है, दो इलेक्ट्रॉन्स है, तो या तो वो छह इलेक्ट्रॉन ले लेगा यानी कि प्लस सिक्स इलेक्ट्रॉन लेगा, तब जाके वो आठ इलेक्ट्रॉन हो पाएंगे, क्योंकि दो ऑलरेडी है, छह तो कितने हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे। मैं यहां पर लिखता हूं देखें, या फिर ऑक्सीजन में देखें, ऑक्सीजन में कितने हैं, टोटल छह इलेक्ट्रॉन है, तो उसको क्या चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो वो आठ इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। अब देखिए मैग्नीशियम में दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, अगर ये दो इलेक्ट्रॉन दे दे, मैग्नीशियम क्या करे, दो इलेक्ट्रॉन को दे दे, तब वो उसके दो इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे। देखिए इस प्रकार। अब देखें यहां पर, अब बाह्यतम कक्षा कौन सी होगी, वैलेंस शेल कौन सी होगी, ये हो जाएगी एल हो जाएगी, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन तो उसने दे दिए। अब देखें यहां पर टू प्लस सिक्स कितने हो गए, आठ हो गए। अब वो दो इलेक्ट्रॉन अगर मैग्नीशियम सॉरी ऑक्सीजन को मिल जाए तो यहां पर क्या हो जाएगा, टू प्लस फोर और दो इलेक्ट्रॉन मैग्नीशियम के कितने हो गए, आठ हो गए। तो इसमें क्या होगा, तो इसमें समझ सकते हैं आपकी मैग्नीशियम क्या करेगा, मैग्नीशियम दो इलेक्ट्रॉन दे देगा। देखिए यहां पर थ्री एस टू था एम कक्षक में, तो वो मैग्नीशियम क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन रिमूव कर देगा। रिमूव करके किसको मिलेगा, ऑक्सीजन को मिलेगा। मैं यहाँ पे रिमूव कर देता हूं, देखें तो इस प्रकार से मैग्नीशियम का कन्वर्जन किसमें होगा, दो इलेक्ट्रॉन रिमूव हो रहा है, वो कन्वर्ट होगा एम जी प्लस टू में, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन रिमूव हुए हैं।
तो प्लस टू चार्ज बढ़ेगा। आपको पता है मैग्नीशियम में बार पॉजिटिव चार्ज होते हैं और बार नेगेटिव चार्ज होते हैं। यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन यानी कि दो नेगेटिव चार्ज कम हुए हैं, इसलिए अब दस ही रह गए हैं। तो अब नेट देखें कितना हो गया, प्लस टू चार्ज ज्यादा है, प्लस चार्ज दो यूनिट ज्यादा है, इसलिए मैंने एम जी प्लस टू लिखा है। अब देखिए ऑक्सीजन में देखिए ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा, यानी कि ये टू पी फोर जो था वो अब क्या हो जाए, क्या हो जाएगा, टू पी सिक्स हो जाएगा। अब देखें, अब देखिए ऑक्सीजन में क्या हो गया, टू प्लस सिक्स आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। यहाँ पर भी ऑक्टेट पूरा हो गया, यहाँ पर भी ऑक्टेट पूरा हो गया, यहाँ पर भी टू प्लस सिक्स आठ हो गए, यहाँ पर भी आठ हो गए। ऑक्सीजन और इलेक्ट्रॉन ले रहा है, दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन लेगा तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ओ माइनस टू में कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एम जी कितना है, प्लस टू है, ऑक्सीजन कितना है, माइनस टू है, तो दोनों को मिलके क्या बनेगा, एम जी ओ बनेगा। तो इस प्रकार से यहां पर भी कौन सा बॉन्ड बनेगा, ionic Bond बनेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ionic Bond, इस डायग्राम को पोज करके आप देख सकते हैं।